Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स का एम होता है कि वो समर्स में कुछ बहुत अच्छी ट्रेनिंग करें, कुछ बहुत अच्छी Internship ज्वाइन करें, और अगर ऐसी Internship में आपको पेमेंट भी मिल रहा हो, आपको कुछ सैलरी भी मिल रही हो, तो फिर क्या ही कहने। तो मैं इसी तरीके की एक इंस्टीट्यूट के बारे में बताने आना बताने आया हूँ। टॉप नॉच इंस्टीट्यूट है, TIFR HYDERABAD की मैं बात कर रहा हूँ। TIFR HYDERABAD ने नोटिफिकेशन जारी किया है अपने यहाँ Internship या समर रिसर्च प्रोग्राम के लिए। तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट से अपनी ट्रेनिंग करना चाहते हैं आगे आने वाली समर्स में, तो ये वीडियो आपके लिए है, इसे लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। मैं इसमें सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ कि किस तरीके से अप्लाई करना है, फॉर्म कहाँ से मिलेगा और बाकी सारी प्रोसेस क्या-क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। विजिटिंग स्टूडेंट रिसर्च प्रोग्राम जो TIFR HYDERABAD में चलता है उसके बारे में बात करते हैं। तो इसका एम क्या है, ताकि जो एजुकेशन हो वो एनरिच हो और ब्रॉडन हो सके। इसके अलावा जो TIFR HYDERABAD है वो हर साल शॉर्ट टर्म स्टूडेंट्स को दो कैटेगरी के थ्रू होस्ट करता है। ठीक है, तो समर रिसर्च प्रोग्राम जो है यहाँ पे, यहाँ पे आप दो तरीके से इनरोल कर सकते हैं। यहाँ का जो समर रिसर्च प्रोग्राम है दो तरीके से इनरोल कर सकते हैं। देखिए कंफ्यूज नहीं होइएगा, एक तो ये इनका समर रिसर्च प्रोग्राम है जो शॉर्ट ड्यूरेशन का होता है, और एक सेमेस्टर या long term visiting student research programme है। आज हम बात जो करने वाले हैं वो इस समर रिसर्च प्रोग्राम की करने वाले हैं, क्योंकि इसका नोटिफिकेशन आया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे ये जो प्रोग्राम है इसको ऑफ़र किया जाता है हर साल मई से जुलाई के बीच में, और इस प्रोग्राम के अंदर स्टूडेंट्स दो तरीक़ों से इनरोल कर सकते हैं। पहला तरीका है TIFR HYDERABAD का जो समर रिसर्च प्रोग्राम जो ये खुद ऑर्गेनाइज़ करता है, और दूसरा K V P Y science academies के थ्रू। अब देखिए होता क्या है कि TIFR HYDERABAD के बहुत सारे प्रोफेसर्स या फैकल्टी मेंबर्स जो हैं वो के वी पी वाई या साइंस अकेडमीज़ के साथ जुड़े हुए हैं। अब साइंस अकेडमीज़ अपनी तरफ से हर साल इस तरीके के प्रोग्राम्स को ऑर्गेनाइज़ करवाती हैं। तो अगर आपने वो साइंस अकेडमी के थ्रू अप्लाई किया और आप चाहते हैं किसी पर्टिकुलर प्रोफेसर के अंदर करना जो कि आपके TIFR HYDERABAD से जुड़े हुए हों, तो आप वहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं, आपको वही प्रोफेसर अलॉट कर दिए जाएँगे। तो दो तरीके, जैसा कि मैंने बताया, आप दोनों तरीक़ों से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि एलिजिबिलिटी क्या है, यानी कि TIFR HYDERABAD में अगर आप अपना Internship करना चाहते हैं तो what is the eligibility for that. तो देखिए स्टूडेंट्स ऑफ एनी स्ट्रीम, कोई भी स्ट्रीम हो सकती है, बट आप फाइनल ईयर में होने चाहिए अपने। थ्री इयर्स बीएससी प्रोग्राम कर रहे हो तब भी, students in their pre final और final year of their MSc integrated MSc programme में, या फोर इयर्स बीएससी प्रोग्राम में, बीटेक बीई प्रोग्राम में भी अगर है आप तब भी अप्लाई कर सकते हैं। बट आपका क्या है यहाँ पे ये देख लीजिएगा कि final year of three year BSc programme, अगर बीएससी प्रोग्राम कर रहे हैं तो तीन साल का बीएससी प्रोग्राम के फाइनल ईयर में होने चाहिए। Students in their pre final year और final year of the MSc, pre final और फाइनल ईयर एमएससी में, Integrated M S C four years B S C B tech B E program में अगर आप फाइनल प्री फाइनल ईयर में हैं तो ही आप अप्लाई करें। तो पी एच डी स्टूडेंट्स जो हैं वो एलिजिबल नहीं हैं यहाँ पे, तो याद रखिएगा अगर आप पी एच डी कर रहे हैं तो आप एलिजिबल नहीं हैं। Students who participated in previous previous years are not eligible to apply. पिछले साल भी अगर आपने अप्लाई किया था, आपका सिलेक्शन नहीं हुआ था या आप पार्टिसिपेट भर किए थे, तब भी आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हैं, ठीक है। और बी यानी कि ये जो दूसरा तरीका है के वी पी वाई के थ्रू करना या साइंस अकेडमीज़ के थ्रू करना, तो वहाँ पे उनके रूल्स लगेंगे, ठीक है। एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में बता देता हूँ कि अभी पहले मैं बता दूँगा कि यहाँ पे किस तरीके से अप्लाई करना है, ये फॉर्म ओपन करके ही बता दूँगा। इसके अलावा अगर कोई भी क्वेरीज़ है तो यहाँ पे इनका मेल आईडी दिया हुआ है, आप इसमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लास्ट डेट जो है वो सिक्सटीन फेब है, बहुत लंबा चौड़ा टाइम है, काफ़ी अच्छा खासा टाइम है, आप आराम से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर एप्लीकेशन फॉर्म देर से इनको मिला तो ये आप एलिजिबल नहीं होंगे। और अगेन ये के जो दूसरे तरीके से अप्लाई करना है वो के वी पी वाई या साइंस अकेडमी के रूल्स के हिसाब से चलेगा। अब बात करते हैं जो स्टाइपेंड या अकोमोडेशन यहाँ पे आपको कितना मिलने वाला है। देखिए सेलेक्टेड स्टूडेंट्स जो हैं उनको मंथली स्टाइपेंड दिया जाएगा सात हज़ार रुपये का, और इसके साथ साथ उनको ट्रैवल रीइंबर्समेंट भी दिया जाएगा, यानी कि ट्रैवलिंग का जो फेयर आपका लगेगा उसके भी पैसे आपको दिए जाएँगे एज़ पर TIFR रूल्स। तो free shared accommodation is provided by the institute, तो अकोमोडेशन के भी आपको पैसे नहीं देने हैं यहाँ पे, वो भी फ्री है आपके लिए। इसके अलावा जो सेकंड वाला है उसको अगेन वो के वी पी वाई या साइंस अकेडमीज़ के जो प्रोसेस है उसके थ्रू होगा। अब यहाँ पे मैं आपको देख बताता हूँ कि यहाँ पे आप अप्लाई कैसे कर सकते हो। तो क्लिक here to apply वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे वैसे ही एक गूगल फॉर्म खुल करके आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए TIFR visiting student research programme, इसको वी एस आर पी भी बोलते हैं। तो ये हो गया 2024 का, ये वेबसाइट भी दी हुई है इसकी, मैं इसका लिंक भी दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में। अपार्ट फ्रॉम दैट आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर भी इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब देखिए लास्ट डेट जैसा कि मैंने बताया था ये है। अब यहाँ पे आपको किस तरीके से भरना है, आपको अपना ईमेल पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे भरने हैं। पर्सनल डिटेल्स में ईमेल आईडी, नाम, डेट ऑफ बर्थ, कौन सी डिग्री आप अभी परस्यू कर रहे हैं, यूजी कर रहे हैं कि पीजी कर रहे हैं कि डुअल डिग्री प्रोग्राम में आप हैं, नेशनैलिटी आपकी क्या है, टेलीफोन नंबर क्या है, एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस क्या है, आधार कार्ड का आपको अपना पीडीएफ फॉर्म में आधार कार्ड यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ से आपको अपनी जो एजुकेशनल डिटेल्स हैं वो देनी पड़ेंगी, name of the school, board of education, percentage, year of passing. इसके अलावा आपका क्लास ट्वेल्थ की डिटेल्स यहाँ पे भरनी पड़ेंगी, again school studied, board of education, year of passing, <clears throat> percentage, ये सारी की सारी डिटेल्स। उसके बाद आपका अंडर ग्रेजुएट एजुकेशन के बारे में, इंस्टीट्यूट का नाम, यूनिवर्सिटी का नाम, डिग्री कौन सी कर रहे हैं। अब देखिए B S C, B tech, B E, B S, B S M S, ये सारे के सारे ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल हैं। इसके अलावा स्ट्रीम क्या थी, अब जैसे कि अगर मेरी biotechnology की स्ट्रीम थी तो बायोटेक भर दिया, या फिर बायोलॉजी की स्ट्रीम थी तो बायोलॉजी भर दिया।
Year of passing, expected year of passing भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अब जैसे कि मैं 2024 में पास होने वाला हूँ तो 2024 यहाँ पे लिख दिया। परसेंटेज ऑफ मार्क्स वगैरह को यहाँ पे डालना है। अगर लास्ट समय अगर आप अभी पढ़ाई कर रहे हैं तो अंटिल लास्ट सेमेस्टर आप डाल सकते हैं। कंसोलिडेटेड मार्कशीट्स या ग्रेड कार्ड को आपको यहाँ पे ऐड करना है, डिग्री सर्टिफिकेट यहाँ पे ऐड करना है। और इसके अलावा provide the following details regarding your post graduate. अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं तो यहाँ से आपको सारी डिटेल्स भरनी है। जैसे कि मैं एम टेक कर रहा हूँ तो एम टेक पे क्लिक कर दीजिए। स्ट्रीम क्या है आपकी, ब्रांच क्या है, तो यहाँ पे आपकी ब्रांच जैसे बायोटेक्नोलॉजी आप कर रहे हैं तो बायोटेक्नोलॉजी यहाँ पे भर दीजिए। अगर आप एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ पासिंग बता सकते हैं तो वो बता दीजिए, पास आउट हो चुके हैं तो लिख दीजिए यहाँ पे। अगर देखिए if already passed you are not qualified for this exam, अगर आप पास कर चुके हैं, और अगर if you are under graduate student enter not applicable, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिएगा कि अगर आप एम टेक या मास्टर्स डिग्री क्रॉस कर चुके हैं, आप अपने फाइनल ईयर तक भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे ये बात मैं फिर से बता दूँ आपको, ठीक है। अब देखिए प्रोजेक्ट प्रेफरेंसेस, अब आप, आपको अगर प्रोजेक्ट में यहाँ पे सिलेक्शन होगा तो आप कौन-कौन से प्रेफरेंस चूज़ करना चाहेंगे। देखिए यहाँ पे क्या प्रेफरेंस होगा, जैसे कि सेल बायोलॉजी के ऊपर भी यहाँ पे काम हो रहा है, बहुत डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हैं। अब मॉलिकुलर स्ट्रक्चरल रिप्रेजेंटेशन डिस्टर्बेंस ये किसी और सब्जेक्ट का है। अब यहाँ पे और अगर मैं नीचे सेल्यूलर इंजीनियरिंग एंड बायोमॉड्यूलेशन, देखिए ये एक बायोलॉजी का प्रोजेक्ट नज़र आ रहा है। इसके अलावा आप देखें तो यस ये देखिए role of non B D N A structure in governing replication timing in mammalian cells. तो यहाँ पे साथ ही साथ में जो सुपरवाइज़र हैं उनका भी नाम दिया हुआ है। Identifying proteases involve in D N A protein cross link repair. तो ये बहुत ही अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं और काफ़ी मतलब रिवॉर्डिंग प्रोजेक्ट्स हो सकता है, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिल सकता है यहाँ पे। इसके अलावा देखिए दो प्रेफरेंसेस देने हैं, पहला प्रेफरेंस यहाँ पे, दूसरा प्रेफरेंस यहाँ पे। इसके अलावा आपको यहाँ पे एक राइटअप भी डालना है, तो हंड्रेड वर्ड्स का राइटअप होना चाहिए describing your interest in the project selected by you. आप इस प्रोजेक्ट में क्यों इंटरेस्टेड हैं। अब आपको जो जब राइटअप आप लिख रहे हो तो आपको कुछ क्वेश्चंस को आंसर करना पड़ेगा। कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं, आपका मोटिवेशन क्या है इस प्रोजेक्ट को सेलेक्ट करने के लिए, क्या आपके पास कोई स्पेसिफिक आइडिया है इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने के लिए, या आप कुछ नया एक्सप्लोर करना चाहते हैं। How does your previous training make you suitable, आपकी पुरानी जो ट्रेनिंग है वो किस तरीके से आपकी हेल्प करेगी इस प्रोजेक्ट को करने में, आपके आउटकम्स क्या-क्या हो सकते हैं, लर्निंग आउटकम्स क्या-क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और we would like the the write up to reflect your original ideas, मतलब आप कहीं से भी कॉपी वगैरह मत करिएगा, डायरेक्टली आप यहाँ पे लिखिएगा और पीडीएफ फाइल को ही यहाँ पे अपलोड करिएगा। प्रीवियस रिसर्च एक्सपीरियंस अगर आपके पास कोई रहा है तो आप ज़रूर यहाँ पे इसके बारे में मेंशन कर दीजिए। अकेडमिक रेफरीज अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। क्यों? अकेडमिक रेफरीज में देखिए आपको डिटेल्स ऑफ रेफरीज यहाँ पे देना है और उनका email ID देना है। तो ये डायरेक्टली ये जो TIFR वाले हैं वो डायरेक्टली आपके रेफरी से कांटेक्ट कर लेंगे और उनसे पूछ लेंगे आपके बारे में। अगर वो अच्छा बोलते हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बहुत अच्छे हो जाएंगे।
आपको कैसे वी एस आर पी के बारे में पता चला था यहाँ पे आपको मेंशन कर देना है, और कोई कमेंट्स हो तो यहाँ पे मेंशन कर दीजिए और फॉर्म को सबमिट कर दीजिए। तो ये सारी की सारी डिटेल्स थी किस तरीके से आपको फॉर्म को फिल करना है। उम्मीद है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अपार्ट फ्रॉम that, अगर आप हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं, किसी सब्जेक्ट स्पेसिफिक सब्जेक्ट की पढ़ाई करना चाहते हैं या गेट की तैयारी करना चाहते हैं, GAT B की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर के साथ। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे रखी हैं, आप वहाँ से हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much and have a good day.